दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Samar में। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं एसएससी में आई सीएचएसएल यानी कि कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल भर्ती के बारे में। तो इस वीडियो में इस वैकेंसी के बारे में सभी डिटेल्स आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। तो फ्रेंड्स, किसी भी गवर्नमेंट जॉब की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जिन्हें इस वीडियो की आवश्यकता है और जो इस वैकेंसी का इंतज़ार कर रहे हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो उसे प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे SSC CHSL Recruitment 2020। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप देख पाएंगे जो इसका अपडेट आया है, जॉब का वो अपडेट आ चुका है। और ये जो अपडेट है दोस्तों 13 अक्टूबर 2020 को जारी किया गया है। नोटिफिकेशन नंबर आप देख सकते हैं सीएचएसएल एग्जाम 2020। आवेदन की अगर हम बात करें तो इसके आवेदन करने के जो अंतिम तिथि है वो 15 दिसंबर 2020 तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और दोस्तों इसके बारे में आपको डिटेल्स में बताऊंगा इस नोटिफिकेशन की डेट के बारे में। तो सबसे पहले जान लेते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो पोजीशन आप दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे सीएचएसएल 2020। वहीं अगर हम बात कर लें इसके जॉब लोकेशन की, यानी कि इसमें चयन होने के बाद जो आपकी पोस्टिंग होगी वो ऑल ओवर इंडिया के लिए होगी। वही दोस्तों क्वालिफिकेशन डिटेल्स की अगर हम बात कर लें तो इसमें आपको आवेदन करने के लिए आपके पास 12वीं क्लास पास होना चाहिए। यदि आप 12वीं क्लास पास हैं, चाहे साइंस हो, कॉमर्स या मैथमेटिक्स, कोई भी स्ट्रीम हो, यदि आप 12वीं क्लास पास हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने का जो माध्यम होगा दोस्तों केवल ऑनलाइन होगा। फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देखने के बाद यदि आपको इस वीडियो से संबंधित कोई भी सुझाव हो या आपके कोई भी प्रश्न हो तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगा। साथ ही दोस्तों इसके आवेदन करने का लिंक और इसके Official Notification का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर वहां से चाहें तो डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बात कर ले हम इसकी महत्वपूर्ण तिथियों की। तो इसका आवेदन स्टार्ट हो रहा है 6 नवंबर 2020 से और आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है 15 दिसंबर 2020। वहीं दोस्तों एग्जाम डेट की अगर हम बात कर लें तो इसका एग्जाम डेट 12 से लेकर 27 अप्रैल 2021 के बीच में आयोजित किया जाएगा। तो ये इसकी इंपॉर्टेंट डेट है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। वहीं अगर हम बात कर लें इसके एप्लीकेशन फ़ीस की, यानी कि दोस्तों फॉर्म भरने के लिए जो आपको आवेदन शुल्क देना होगा तो इसमें जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लिए सौ रुपये का शुल्क होगा। वहीं SC ST physically handicapped और आर कैटेगरी फीमेल के लिए कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना होगा, यानी कि दोस्तों जो आवेदन शुल्क होगा वो फ्री होगा। वहीं जनरल और ओबीसी के अभ्यर्थी इसके फीस का भुगतान online credit card, debit card या फिर नेट बैंकिंग या फिर ऑफलाइन ई चालान के माध्यम से इसके फीस का भुगतान कर पाएंगे। और दोस्तों इस वैकेंसी के लिए आप पूरे भारत से आवेदन कर सकते हैं, चाहे आप किसी भी स्टेट के अभ्यर्थी हो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और इस वैकेंसी के लिए मेल और फीमेल दोनों ही आवेदन कर सकते हैं।
तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और वैकेंसी डिटेल्स की। तो फ्रेंड्स, इस एग्जाम की तैयारी करने के लिए यदि आप अच्छी से अच्छी बुक खरीदना चाहते हैं तो आपको बेस्ट बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप जाकर वहां से बुक को परचेज कर सकते हैं और अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं जो पोस्ट नेम होगा वो लोअर डिवीजन क्लर्क और जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट के पदों पर वैकेंसी आने वाली है। वहीं क्वालिफिकेशन डिटेल्स बारहवीं पास होगा। वहीं अगर हम बात करें इसकी एज लिमिट की तो इसमें मिनिमम एज अट्ठारह साल और मैक्सिमम सत्ताईस वर्ष निर्धारित की गई है। और दोस्तों, इसमें आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए आयु सीमा में छूट भी दी जाएगी, जिसमें एस सी एस टी के लिए पाँच साल, ओबीसी नॉन क्रीमिलेयर के लिए तीन वर्ष की उम्र सीमा में छूट दी जाएगी। वहीं अगर हम बात कर लें उम्र की गणना की तो इसमें आपकी उम्र एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस के आधार पर की जाएगी। वहीं अगर हम बात करें इसकी सैलरी की तो इसकी सैलरी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ की सैलरी होगी। वहीं दोस्तों, अगर हम बात कर लें पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट की तो इसके लिए भी बारहवीं क्लास पास होना चाहिए, एज लिमिट सेम होगी। वहीं सैलरी की बात कर लें तो इसकी सैलरी पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये पर मंथ की सैलरी होगी। वहीं दोस्तों, अगर हम बात कर लें डाटा एंट्री ऑपरेटर की तो इसके लिए भी बारहवीं क्लास पास होना चाहिए और इसकी जो सैलरी होगी दोस्तों सेम होगी, पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये पर मंथ की सैलरी होगी। एज लिमिट अट्ठारह से लेकर सत्ताईस वर्ष के बीच में होना चाहिए और उम्र की गणना एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस के आधार पर की जाएगी। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा। यदि अच्छा लगा तो उसे प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दोस्तों, यहाँ पे देख पाएंगे ये लेटेस्ट अपडेट है जो कि C H S L vacancy का अपडेट है जो जो कि एसएससी की वेबसाइट पे आ चुका है। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे combined higher secondary level exam ten plus two और दोस्तों ये छः नवंबर से आवेदन स्टार्ट हो रहा है और पंद्रह दिसंबर तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और एग्ज़ाम डेट यहाँ पे दोस्तों देख पाएंगे बारह से लेकर सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस के बीच में आयोजित किया जाएगा। और दोस्तों, इस एग्ज़ाम की तैयारी करने के लिए बेस्ट बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चाहें तो वहां से जाकर बुक को परचेज कर सकते हैं और अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। तो हम मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.